गेट यानी कि द्वार, इसे आपने बहुत जगहों पे देखा है। ये अधिकतर बिल्डिंगों के सामने लगा होता है, जैसे आपके घर के सामने है, आपके स्कूल के सामने है, कॉम्प्लेक्स है, मॉल है, कोई बड़ा बिल्डिंग है, इन सब में हमने गेट को देखा है। इस गेट का काम क्या होता है? इस गेट से हम अंदर जाने बाहर आने का काम करते हैं। यदि हम अपने घर के गेट को देखें तो आपके घर में जब कोई अंदर आने वाला होता है तो किसके ज़रिए आता है? गेट से आता है। आप भी यदि गेट अगर अपने घर से कहीं बाहर जाने वाले होते हैं तो गेट की सहायता से ही बाहर जाते हैं। जब वो गेट खुलता है, अलाउ करता है। ये गेट किसी व्यक्ति को अंदर आने के लिए कब अलाउ करता है? मान लीजिए आपके दरवाजे पे कोई ऐसा आदमी आ गया जिसको आप जानते नहीं हैं, तो क्या आप उसके लिए अपने घर का गेट खोलते हैं? क्या आप उसे कहते हैं आ जाइए अंदर? लेकिन जब वो कोई पर्टिकुलर रेफरेंस देता है, मैं इसके पहचान का हूँ, या फिर वो आपके पहचान का निकलता है या कोई आपके काम का निकलता है, तब आप कहते हैं आइए आइए अंदर आइए। तो ये गेट जो है किसी भी व्यक्ति को अंदर आने कब देता है? जब कोई ना कोई तर्क साबित होता है। वैसे ही यदि आप भी अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं तो आपके घर का भी गेट आपके लिए कब अलाउ होता है? यदि आप आधी आधी रात को बोलें कि मैं बाहर जाना चाह रहा हूँ, तो क्या आपकी मम्मी आपके लिए गेट खोलेगी? वो ज़रूर पूछेगी कि किस काम से जा रहे हो। अगर कोई ज़रूरी काम है, कभी हॉस्पिटल जाना है, तबीयत ख़राब हो गई है, या फिर कोई इमरजेंसी आ गई, तभी आपके लिए वो गेट खुलेगा कि हाँ आप बाहर जा सकते हैं। वैसे आप आधी रात में भी घर के अंदर आ रहे हैं तभी भी आपकी मम्मी गुस्सा करती है और दरवाजे को बंद कर देती कि आपको घर आने की परमिशन नहीं मिलेगी। जैसे इन केस हॉस्टल में रहते हैं, हम बोलते हैं छः बजे के बाद बंद, लेकिन वो खुलता कब है? जब कोई पर्टिकुलर तर्क साबित होता है तब गेट खुलता है। सेम वैसे ही कुछ आंकिक परिपथ होते हैं जो कि इन गेट की तरह काम करते हैं, और इन आंकिक परिपथ को हम कहते हैं लॉजिक गेट। ये ऐसे गेट होते हैं जो निवेशी सिग्नल और निर्गत सिग्नल के बीच में कोई तर्क संबंध साबित होने से ही कार्य करते हैं। ये निवेशी और निर्गत वोल्टेज एक संबंध के जरिए एक दूसरे से बंधे होते हैं। इन संबंध को हम कहते हैं तार्किक कथन। अब ये जो गेट होता है, ये एक्चुअली ये जो गेट होता है ये एक्चुअली या बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं। मूलतः हम इन गेट को तीन प्रकार में बांटते हैं। एक होता है और गेट, दूसरा होता है एंड गेट और तीसरा होता है नॉट गेट. ये सारे गेट तार्किक संबंध से ही बंधे हुए हैं। हम एक एक करके इन गेट के तार्किक संबंधों को, कथनों को समझने की कोशिश करेंगे।
इससे पहले हम ये जानते हैं कि 19वीं सदी में गणितज्ञ जॉर्ज बुले ने तर्क संगत कथनों पर आधारित एक बीज गणित की कल्पना की। हम बीज गणित बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे two plus three equal to five, two into three equal to six, इस प्रकार का बीज गणित हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन जॉर्ज बुले ने तर्क संगत कथनों की एक बीज गणित की कल्पना की थी और यह बीज गणित द्विआधारी संख्या पद्धति पर आधारित है। इसमें केवल दो ही अंक होते हैं, ज़ीरो और वन। जैसे कि हम जो बीज गणित पढ़ते हैं उसमें ज़ीरो से लेके नौ, दस अंक होते हैं और उसके आधार पर हम पूरी गणना, पूरा गणित पढ़ लेते हैं। लेकिन ये जो बुलियन बीज गणित होता है उसमें केवल दो ही अंक होते हैं और ये दो अंक हैं ज़ीरो और वन। और ज़ीरो और वन का वो मतलब नहीं है जो हम नॉर्मल बीज गणित में पढ़ते हैं। ये ज़ीरो और अंक को कब कब इस्तेमाल किया जाता है? यदि इस बुलियन अलजेब्रा में मैं वन और ज़ीरो लिखूं तो वन जो है वो सत्य और ज़ीरो जो है वो असत्य मान को दर्शाता है। सिर्फ सत्य और असत्य नहीं, एक्चुअली बुलियन अलजेब्रा में केवल दो ही कथन होते हैं या दो ही तर्क तार्किक कथन होते हैं, या तो वो सत्य होता है या तो असत्य होता है। जैसे कि बाहर बारिश हो रही है तो बुलियन अलजेब्रा में केवल दो ही कथन होंगे, या तो बारिश हो रही है या तो बारिश नहीं हो रही है। बीच का कोई कथन ही नहीं होगा। जैसे बीच के और भी कथन हो सकते हैं, बारिश धीमे से हो रही है, बारिश के साथ ओले गिर रहे हैं, बारिश के साथ बिजली कड़क रही है, बारिश फुहारों के साथ हो रही है, ये कथन उसमें होता ही नहीं है। या तो हो रही है होगा या तो बारिश नहीं हो रही है। इसीलिए बुलियन अलजेब्रा में केवल दो ही अंक होते हैं, या तो वो सत्य होता है या तो फिर वो असत्य होता है। और ये ज़ीरो और वन के हम लोग कई और रूप में भी लेते हैं। जैसे हम परिपथ की बात करें, सर्किट की बात करें, तो सर्किट खुला भी हो सकता है, सर्किट बंद भी हो सकता है। उसमें कोई डिवाइस हम लोग ले रहे हैं तो वो डिवाइस ऑन भी हो सकता है, ऑफ भी हो सकता है। सिग्नल हम ले रहे हैं तो हाई भी होता है, लो भी होता है। तो इस प्रकार और ज़ीरो और वन का हम मतलब देखें बुलियन अलजेब्रा में, तो वन का मतलब होता है सत्य, ज़ीरो का मतलब असत्य, और वन का मतलब होता है ऑन, तो ज़ीरो का मतलब होगा ऑफ। यदि वन का मतलब होता है क्लोज तो ज़ीरो का मतलब होगा ओपन। यदि वन का मतलब होगा ट्रू तो ज़ीरो का मतलब फॉल्स। वन का मतलब राइट तो ज़ीरो का मतलब रॉन्ग, या वन का मतलब हाई तो ज़ीरो का मतलब होगा लो। मतलब ज़ीरो और वन एक दूसरे के उल्टा काम करते हैं, एक हाँ है तो दूसरा नहीं है।
इस ज़ीरो और वन दो अंकों को हम बुलियन चर कहते हैं, यानी कि बुलियन बुलियन वेरिएबल्स के नाम से जानते हैं। और इन बुलियन चरों, बुलियन वेरिएबल्स को लेकर यदि एक समीकरण तैयार किया जाता है तो उस समीकरण को हम कहते हैं बुलियन व्यंजक, यानी कि बुलियन एक्सप्रेशन। मान लीजिए दो चर हैं, ज़ीरो और वन, एक को हमने ए से रिप्रेजेंट किया और बी को दूसरे को हमने बी से रिप्रेजेंट किया। तो इन दोनों को लेकर जब हम एक समीकरण बनाएँगे तो उस समीकरण को हम कहेंगे बुलियन व्यंजक। और ये जो समीकरण बनता है इन दोनों चरों को लेकर, वो समीकरण एक्चुअली निर्गत सिग्नल का होता है। मतलब यदि किसी तार्किक गेट में ये चर इनपुट के रूप में दिए जा रहे हैं तो आउटपुट जो प्राप्त होगा उसके लिए जो व्यंजक तैयार किया जाएगा उस व्यंजक को हम कहते हैं बुलियन व्यंजक, यानी कि बुलियन एक्सप्रेशन। इसको हम तार्किक कथन के नाम से भी जानते हैं या लॉजिकल एक्सप्रेशन भी कहते हैं। अब ये ऑपरेशन या फिर इनके बीच में जो संबंध है वो तीन प्रकार से हो सकता है। पहला संबंध होता है प्लस, जिसको हम लोग कहते हैं और, इंग्लिश वाला और, ये ओ आर और, जिसका हिंदी में मतलब होता है या। या मतलब हम दोनों में से कोई एक चीज़ ले सकते हैं। अभी काम कैसे करता है मैं डिटेल में आप लोगों को आगे समझाऊंगी, बस फिलहाल ये जान लेते हैं कि कितने प्रकार के इसमें ऑपरेशन होते हैं या कैसे संबंध बनाया जाता है। तो पहला था प्लस, जिसका मतलब है और, जिसको हम कहते हैं या। और यदि इसका हम बुलियन व्यंजक बनाएं, मान लीजिए निर्गत जो वोल्टेज है या सिग्नल है जिसको y से दर्शाया जा रहा है, तो हम लिखेंगे y बराबर a plus B. दूसरा होता है डॉट, यानी कि and, A N D, English का एंड, जिसका हिंदी में मतलब होता है और। और यदि इसका आउटपुट सिग्नल दर्शाया जाएगा तो हम लिखेंगे y बराबर a dot b। और तीसरा होता है बार, इस प्रकार हम लिखते हैं बार, जिसका मतलब होता है निगेशन, कॉम्प्लीमेंट या नॉट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं नहीं, या फिर उल्टा। किसी भी काम को यदि इंस्ट्रक्शन दिया जाए और आप उसको करने के लिए मना कर रहे हैं, उसका उल्टा कर रहे हैं, सेम ऐसे ही ऑपरेशन यहाँ पर होता है। यदि किसी चीज़ को मैं सत्य कहूँ तो वह असत्य होगा, असत्य कहूँ तो सत्य होगा। बारिश हो रही है तो उसका उल्टा होगा बारिश नहीं हो रही है। भूख लग रही है तो उसका मतलब होगा भूख नहीं लग रही है। तो इस प्रकार उल्टा जहाँ ऑपरेशन हो जाएगा तो उसको हम लिखते हैं इस निगेशन से या बार से। और इसका अगर बुलियन व्यंजक देखें तो ये होगा y बराबर ए बार, जहाँ ए हमने एक चर लिया है।
जो बुलियन चर हैं, वेरिएबल्स हैं, उसको हम ए और बी से दर्शाते हैं और, और भी चर होंगे तो उसको सी डी ऐसे दर्शाएँगे, लेकिन इसमें दो ही अंक होंगे, ज़ीरो होगा और वन होगा। अब हम देखते हैं सत्यता सारणी। जब इन चरों के संगत हम निर्गत मान की एक कल्पना करते हैं कि हमने क्या-क्या निर्गत सिग्नल दिया है और उसके मुताबिक ऑपरेशन होने के बाद, वहाँ पर क्रिया होने के बाद क्या निर्गत हमको प्राप्त हो रहा है, तो इसका जो जितना भी संभव मान को लेकर निवेश में हम निर्गत की एक कल्पना करते हैं, उस टेबल को, उस सारणी को हम कहते हैं सत्यता सारणी। यानी कि सत्यता सारणी, ट्रूथ टेबल, सभी पॉसिबल संभव निवेशी सिग्नल के संगत निर्गत सिग्नल के मानों को दर्शाने वाली एक सारणी होती है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं ट्रूथ टेबल। और ये तीनों प्रकार के ऑपरेशनों के लिए अलग-अलग होती है। तो हम एक-एक करके तीन प्रकार के बेसिक गेट के बारे में पढ़ेंगे। पहला होगा और गेट, जिसका सर्किट सिंबल, जब किसी भी गेट को सर्किट में जोड़ा जाएगा, ये तो एक्चुअली आंकिक परिपथ है। अब इसको जब सर्किट में जोड़ेंगे तो हम पूरा परिपथ नहीं बनाते हैं, हम सिर्फ उसका चिन्ह बनाते हैं। तो यहाँ पर और गेट का चिन्ह इस प्रकार बनेगा, हम थोड़ा सा तीर जैसे बनाएँगे मोटा सा। यहाँ पे ए और बी जो है दो निवेशी सिग्नल को दर्शा रहे हैं। यहाँ पे मैंने दो ही सिग्नल लिया है, तो ये नहीं कि यहाँ दो ही सिग्नल होंगे, निवेशी सिग्नल कितना भी हो सकता है, लेकिन निर्गत सिग्नल केवल एक ही होगा जिसको हम वाई से दर्शाए हैं। यहाँ पर ए और बी बुलियन चर हैं जिनके सिर्फ दो ही मान हो सकते हैं, ज़ीरो या वन। यहाँ पर मैं ए, बी और सी ले लूँ तो भी वो ज़ीरो और वन ही रहेंगे। डी ले लूँ, ई ले लूँ, एफ ले लूँ, कितने भी निवेशी सिग्नल ले लूँ, लेकिन उनके मान ज़ीरो और वन ही रहेंगे, क्योंकि बुलियन अलजेब्रा में केवल दो ही अंक होते हैं और आउटपुट केवल एक। जैसे कि आपके घर में आपके गेट तक पहुँचने के कई रास्ते हैं, आप बेडरूम से निकल के पहुँच सकते हैं, ड्राइंग रूम से निकल के, किचन से निकल के, लेकिन जब रोड में जाते हैं आप, गेट जब खोलता है, आपको अलाउ करता है, तो रोड में पहुँचने का एक ही रास्ता होता है। वैसे अंदर आने के लिए भी यदि देखें हम लोग, तो आपके घर में कोई आ रहा है तो वो किसी भी दिशा से आ सकता है, मुसाफिर, आपका मेहमान, चाहे राइट से आए, लेफ्ट से आए, बीच से आए, लेकिन जब खुलेगा दरवाज़ा तो आपके घर के अंदर एक ही रास्ते से घुसेगा। तो सेम वैसे ही निवेशी जितना भी हो, लेकिन निर्गत केवल एक ही होता है, चाहे वो कोई भी प्रकार का गेट हो।
अब दूसरे प्रकार का जो बेसिक गेट है वो है एंड गेट, जिसका सर्किट सिंबल इस प्रकार का दर्शाया जाता है, हम डी जैसे दर्शाते हैं। याद करने का तरीका बहुत आसान है, एंड में लास्ट में डी होता है ना, तो इसका सर्किट सिंबल भी डी जैसे बनाया जाएगा। निवेशी कितने भी हो सकते हैं, यहाँ मैंने ए और बी लिया और आउटपुट होगा वाई। तीसरे प्रकार का गेट है नॉट, जिसको एक ट्रायंगल और एक बबल, एक गोले के जरिए दर्शाया जाएगा। ये नॉट गेट सबसे आसानी से समझ में आ जाता है क्योंकि इसमें एक ही सिग्नल इनपुट का होता है और आउटपुट का तो एक ही होता ही है। जिसमें एक ही निवेशी सिग्नल हो वो बिल्कुल आंख बंद करके आप कह सकते हैं कि वो नॉट गेट है, क्योंकि एक ही कथन होता है, सही है गलत, जिसका उल्टा हमको कहना रहता है। तो इसमें एक ही निवेशी सिग्नल होता है जिसका एक निर्गत आउटपुट सिग्नल होता है। अब ये तीनों गेटों, इन तीनों गेट्स के क्या ऑपरेशन है, ये कौन से कथन में काम करते हैं, इनकी सत्यता सारणी कैसे बनाई जाती है, इनका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, हम एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे और गेट। ये है और गेट। इस और गेट का तार्किक प्रतीत इस प्रकार का होता है, जैसे कि हमने पहले पढ़ा। ये ट्रायंगल टाइप का, मतलब ये थोड़ा इस प्रकार तीर के निशान की तरह दिखाया जाता है। यहाँ पर हमने दो इनपुट लिए हैं, एक आउटपुट लिया है। और इस और गेट में कौन सा कथन सत्य होता है, यहाँ पर धन यानी कि प्लस यानी कि और ऑपरेशन यहाँ पर सत्य होता है। तो यहाँ पर यदि प्लस होगा तो इसका बुलियन व्यंजक यानी कि तार्किक कथन, लॉजिकल एक्सप्रेशन या लॉजिकल स्टेटमेंट जिसको हम कहते हैं, वो होगा y बराबर a plus B. यहाँ पर दो निवेशी सिग्नल जो दिए जा रहे हैं उसमें प्लस ऑपरेशन होगा, प्लस होगा। अब इसकी सत्यता सारणी देखेंगे कि बच्चों ये क्वेश्चन एग्जाम में आता ही है, कोई ना कोई गेट दे दिया जाता है, उसके प्रतीक चिन्ह को पहचानना रहता है, उसका तार्किक कथन या बुलियन कथन हमको लिखना पड़ता है और उसके संगत सत्यता सारणी बनाने को एग्जाम में आता है। इसलिए हम इसकी सत्यता सारणी को एक एक करके समझते जाएंगे। ये तो बेसिक गेट है और इसे जटिल गेट भी दिए जाते हैं जिसका आ, सत्यता सारणी और बुलियन एक्सप्रेशन आपको लिखना पड़ता है। और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे पीएमटी पीटी के क्वेश्चन में ऐसा आ, के पेपर में ऐसा क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही। इसलिए इसके कॉन्सेप्ट को हम एक एक करके धीरे धीरे समझेंगे कि किस प्रकार इसमें ट्रूथ टेबल बनाया जाता है।
बुलियन अलजेब्रा में तो दो ही चर हैं, ज़ीरो और वन। तो इसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन यदि हम बनाएं दो इनपुट के लिए, इनपुट दो लिया हमने, तो इसका पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनेगा चार। तो सबसे पहले ट्रूथ टेबल बनाते हैं, उसमें हम पॉसिबल निवेशी सिग्नल का कॉम्बिनेशन बनाते हैं। ये निवेशी सिग्नल है, ए और बी दो ही इनपुट है, तीन इनपुट रहता तो सी बी लिखते हैं हम। इसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या हो सकते हैं? यहाँ पर होगा या तो दोनों ही इनपुट लो होंगे, ज़ीरो होंगे। जब हम सिग्नल की बात कर रहे हैं तो उसको हम हाई या लो से दर्शाते हैं। जब सर्किट की बात करते हैं तो ओपन या क्लोज से दर्शाते हैं। तो यहाँ पे ज़ीरो और वन का मतलब है निवेशी सिग्नल का हाई या लो होना, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो और ज़ीरो लिखे हैं, या तो ए ज़ीरो होगा, एक सिग्नल ज़ीरो होगा, दूसरा वन हो सकता है, बी वन होगा, या तो ए वन होगा और बी ज़ीरो होगा, मतलब ए हाई होगा बी लो होगा, या तो दोनों ही हाई होंगे, या तो दोनों लो होंगे, या दोनों में से कोई एक हाई होगा, या तो ए हाई होगा या बी हाई होगा, या तो दोनों ही हाई सिग्नल होंगे। तो इस प्रकार इसका टोटल पॉसिबल कॉम्बिनेशन होगा चार। अब ये आउटपुट क्या होगा? यहाँ पर ऑपरेशन हो रहा है प्लस, तो इसमें आउटपुट क्या होगा? इसको देखने के लिए हम एक स्विच सर्किट लेते हैं। एक्चुअली जो आ, गेट का परिपथ होता है वो तो एक इलेक्ट्रॉनिक परिपथ है, तो उसमें स्विच नहीं, मतलब उसमें डायोड या ट्रांजिस्टर इस प्रकार इस्तेमाल करके बनाया जाता है। और जो और गेट होता है उसमें दो डायोड लगे होते हैं। अगर दो इनपुट होगा तो दो डायोड, तीन इनपुट होगा तो तीन डायोड लगे होते हैं। तो इसका सर्किट सर्किट यदि हम देखें तो इस प्रकार का होता है जिसमें कि दो डायोड होते हैं और इस तरीके से जुड़े होते हैं। दो डायोड नहीं होते हमेशा। यहाँ दो डायोड क्यों बोली हूँ मैं? क्योंकि यहाँ पर दो इनपुट लिए जा रहे हैं, जितने इनपुट होंगे उतने डायोड होंगे। और यहाँ पे दो टर्मिनल होगा, P और Q, जो कि बैटरी के धनात्मक और ऋणात्मक सिरे से जुड़ा हुआ है। मतलब P battery के धनात्मक सिरे से है और Q battery के ऋणात्मक सिरे से है। यहाँ पर बैटरी में दो टर्मिनल्स हैं, एक उच्च विभव पर एक निम्न विभव पर है। तो यहाँ पर वन जो है वो हाई को दर्शाएगा, उच्च विभव को, और ज़ीरो वो निम्न विभव को, यानी कि लो विभव को, लो पोटेंशियल को दर्शाता है, ये ऋणात्मक पोटेंशियल को। अब ये जो डायोड हैं वो इस तरीके से जुड़े हुए हैं, पी हिस्सा इधर दिख रहा है आपको और एन हिस्सा उधर, दोनों ही डायोड में इस प्रकार नज़र आ रहा है। और ये दोनों मिलाकर आउटपुट देने का काम कर रहे हैं जो कि वाई से दर्शाया जा रहा है।
वैसे ही यदि इसका स्विच सर्किट बनाएं, मतलब हम यहाँ पे स्विच सर्किट की कल्पना कर रहे हैं क्योंकि स्विच से समझना हमको आसान है। डायोड का कार्यविधि भी मैं आपको बताऊंगी कि किस प्रकार करता है, पर स्विच से अगर समझ लें तो हमको याद करने में ज़्यादा आसानी होगी, मतलब हम उसको अच्छी तरह से समझ सकेंगे। यदि हम यहाँ पर दो स्विच ले रहे हैं, दो इनपुट है इसलिए दो स्विच ले रहे हैं, तीन इनपुट रहता तो तीन लेते, चार रहता तो चार लेते। तो यहाँ पर हमने ये दो स्विच को कौन से क्रम में जोड़ा है? समांतर क्रम में। समांतर क्रम में जोड़ा है और इसको बैटरी के साथ जोड़ दिया गया है, साथ ही एक बल्ब लगाया गया है। अगर उस सर्किट में धारा प्रवाहित होगी, सर्किट कंप्लीट होगा तो बल्ब जलेगा, सर्किट इनकम्प्लीट होगा तो बल्ब नहीं जलेगा। तो जानने में आसानी हो धारा प्रवाहित हो रही है नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे एक बल्ब लगा दिया। अब हम लोग इस स्विच सर्किट से पहले देखते हैं। पहला ट्रूथ टेबल में पहला कॉम्बिनेशन क्या है? ज़ीरो और ज़ीरो, मतलब दोनों ही इनपुट लो हैं। इसका मतलब ये दोनों ही स्विच, स्विच की बात करें परिपथ की बात करें तो लो का मतलब, ज़ीरो का मतलब होता है ओपन, खुला हुआ, टूटा हुआ, भंग परिपथ को हम ज़ीरो से दर्शाते हैं। तो पहले वाले में ज़ीरो और ज़ीरो लिखा है तो हम यह दोनों स्विच को ओपन लेंगे। अब ये दोनों स्विच ओपन होंगे तो क्या धारा इस बैटरी से निकलकर इस बल्ब में पहुंचेगी और परिपथ पूर्ण होगा? परिपथ तो यहाँ पर अपूर्ण है क्योंकि दोनों स्विच खुले हुए हैं, तो यहाँ पर धारा प्रवाहित नहीं होगी और ये बल्ब नहीं जलेगा। बल्ब नहीं जल रहा है मतलब ऑफ है। ऑफ को किससे दर्शाते हैं हम? ज़ीरो से। तो यहाँ पे पॉसिबल कॉम्बिनेशन का आउटपुट क्या मिलेगा? ज़ीरो। इसी प्रकार यदि हम डायोड को देखें, यहाँ पर यदि डायोड के हम ए और बी टर्मिनल को जोड़ देते हैं क्यू से। क्यू से क्यों जोड़ रहे हैं? क्योंकि क्यू निम्न विभव में है। ज़ीरो का मतलब हम निम्न मान के चल रहे हैं, लो वोल्टेज, यहाँ से जोड़ दिए। इसका मतलब डायोड का पी सिरा नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जुड़ा हुआ है, तो वो दोनों ही डायोड पश्च अभिनति में आ जाएंगे और पश्च अभिनति में डायोड काम नहीं करता, धारा का प्रवाह इसमें से नहीं होगा और धारा का प्रवाह नहीं होगा तो वाई में हमको कोई भी आउटपुट प्राप्त नहीं होगा। इसलिए ज़ीरो और ज़ीरो का कॉम्बिनेशन हमको क्या मिल रहा है? ज़ीरो। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर एक इनपुट ज़ीरो है, यानी कि ए ज़ीरो है और बी वन है, मतलब ये ऊपर वाला स्विच ए ओपन है और नीचे वाला स्विच बी क्लोज है। अब क्या होगा, जैसे इस बी स्विच को क्लोज करेंगे, धारा इस बैटरी से बी के थ्रू प्रवाहित होते हुए इस बल्ब तक पहुंचेगी, सर्किट कंप्लीट होगा और बल्ब जल जाएगा। बल्ब जल रहा है मतलब बल्ब ऑन हो गया है, तो यहाँ पर आउटपुट हमको क्या मिलेगा? वन।
वैसे ही यदि डायोड वाले सर्किट में हम देखें तो हमने यहाँ पर जो D1 है उसको नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा यानी कि Q से जोड़ा है, और जो B terminal है यानी कि D2 diode है उसको हमने P से जोड़ा है। जब ऐसा हम जोड़ते हैं तो यहाँ पर डायोड D1 non conducting हो जाएगा, नॉन वर्किंग हो जाएगा और डायोड D2 working होगा। तो जो धारा है वो D2 से प्रवाहित होगी और यहाँ पर सर्किट कंप्लीट होगा, हमको आउटपुट प्राप्त होगा, आउटपुट वोल्टेज यहाँ पर प्राप्त होगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन, जहाँ पर A1 है और B0 है। A1 है इसका मतलब जो ऊपर वाला स्विच है इसको क्लोज किया गया है और B वाला ओपन है। तो धारा किसमें से प्रवाहित होगी? धारा ऊपर वाले स्विच से प्रवाहित होते हुए बल्ब तक पहुंचेगी और बल्ब जल जाएगा क्योंकि यहाँ पर सर्किट कंप्लीट हो जा रहा है। तो नीचे का स्विच यहाँ पर हम देखें तो ओपन भी है लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, धारा प्रवाहित हो रही है और बल्ब जल रहा है। तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन जब देख रहे हैं तो वन ज़ीरो को वन ही प्राप्त हो रहा है। वैसे यहाँ पर हम क्या करेंगे, डायोड D2 को हम जोड़ेंगे Q सिरे से और डायोड A को हम जोड़ेंगे P सिरे से। तो जो D1 diode है वो अग्र अभिनति में होगा और D2 diode पश्च अभिनति में होगा, यानी कि काम नहीं करेगा। तो जो धारा प्रवाहित होगी वो D1 के थ्रू प्रवाहित होगी और आउटपुट में हमको सिग्नल प्राप्त होगा, इसलिए वन मिलेगा। अब नीचे वाली कंडीशन जहां दोनों ही वन वन लिखे गए हैं, वन वन लिखे गए, इसका मतलब दोनों ही स्विच यहाँ पर ऑन है। यदि दोनों स्विच ऑन होंगे तो भी धारा दोनों में से प्रवाहित होते हुए ये बल्ब तक पहुंचेगी और ये सर्किट कंप्लीट होगा। उस कंडीशन में भी बल्ब जल जाएगा। बल्ब जल रहा है, ऑन है, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे वन। तो वन वन का पॉसिबल कॉम्बिनेशन वन होगा। वैसे ही डायोड की बात करें, यहाँ दोनों डायोड पी टर्मिनल से जोड़े जाएंगे और दोनों ही डायोड अग्र अभिनति में होंगे, जिसके कारण दोनों ही परिपथ से धारा प्रवाहित होते हुए वाई तक पहुंचेगी और आउटपुट में वन प्राप्त होगा। इसका मतलब यहाँ पर दोनों में से कोई भी स्विच ऑन हो या दोनों में से कोई भी डायोड फॉरवर्ड बायास में हो, यानी कि वर्किंग कंडीशन में हो, तब हमको आउटपुट में सिग्नल प्राप्त होता है। तो हम कह सकते हैं कि और गेट एक ऐसा गेट होता है जो हाई इनपुट, हाई निवेशी सिग्नल के संगत होता है। मतलब आउटपुट में हाई मान या वन मान हमको कब प्राप्त होता है? जब निवेशी सिग्नल में एक भी मान हाई हो। जीरो कितना उससे मतलब नहीं है, लो मान कितना उससे मतलब नहीं है। ये और गेट एक ऐसा गेट है जो निवेशी के हाई मान यानी उच्च मान यानी वन पर निर्भर करता है।
तब हमको आउटपुट वन मिलता है। इसलिए जब हम इसकी परिभाषा कहते हैं या फिर जब इसको एक्सप्लेन करते हैं तो हम ये कहते हैं कि और गेट एक ऐसा गेट होता है या तार्किक परिपथ होता है, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ होता है, जिसमें कितने भी निवेशी सिग्नल हो सकते हैं पर आउटपुट सिग्नल एक होता है और इसका आउटपुट सिग्नल का मान वन होता है जब इसका कोई भी एक निवेशी सिग्नल वन हो। मतलब ये निवेशी सिग्नल के उच्च मान पर निर्भर करने वाला गेट होता है।